सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे ही होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम प्रैक्टिस सेट 118 लेके आए हैं और ये hindi से संबंधित होंगे। तो आज हम hindi के प्रत्येक टॉपिक से एक प्रश्न को लेके आए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। पहला प्रश्न है कि दिए गए शब्दों की आपको संधि ज्ञात करना है, क्या संधि बताना है। शब्द दिया है विद्युत प्लस शक्ति, क्या होगा आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट क्या करेंगे, विद्युत प्लस शक्ति तो मार देगा विद्युत शक्ति, जो कि गलत है। विद्युत प्लस शक्ति विद्युत शक्ति नहीं होंगे, ठीक है। क्या होंगे इस पर थोड़ा बेसिक रूल हम बता देते हैं ताकि आप लोगों को बनाने में आसानी हो सके, ठीक है। हम बेसिक रूल बता देते हैं, आप लोग सिर्फ ध्यान से देखते चलिएगा। अगर देखिए, अगर तो हलंत या दो हलंत, उसके बाद अगर तालब सो आया तो इन दोनों के मेल से जो बनता है वो बनता है चछ संयुक्त। क्या? चछ संयुक्त, ठीक है। तो देखिए इसमें हम दो उदाहरण देते हैं ताकि आप लोग को समझने में आसानी हो सके। तो यहाँ पे देखिए तो हलंत या दो हलंत अगर तालब सो से मिलेगा तो क्या बनेगा, चछ संयुक्त। और यहाँ पे देखिए विद्युत शक्ति में विद्युत, यहाँ लास्ट में क्या तो हलंत आया, फिर इसमें शुरू में तालब सो आया, तो हलंत तालब सो आया, तो इन दोनों के मेल से जो बनेगा क्या बनेगा, चछ संयुक्त बनेगा। तो विद्युत प्लस शक्ति, तो विद्युत शक्ति होगा नहीं होगा, याद रखिएगा विद्युत प्लस शक्ति विद्युत शक्ति नहीं होगा। उसके बाद या विद्युत, यहाँ दो में ये तो होगा नहीं, यहाँ विद्युत ये तो होगा नहीं, बनता क्या तो हलंत प्लस तालब से मिल से चछ संयुक्त बनता है। चछ संयुक्त बस एक ही ऑप्शन में, ऑप्शन बी में है। तो विद्युत शक्ति, विद्युत शक्ति, विद्युत शक्ति, तो विद्युत प्लस शक्ति बराबर होता है विद्युत शक्ति, ठीक है। तो अब विद्युत शक्ति नहीं मारिएगा, आपका गलत हो जाएगा। तो हलंत या दो हलंत तब अगर तालब से मिलेगा तो चछ संयुक्त बनता है, इसलिए विद्युत शक्ति इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी। इसी में एक और उदाहरण देते हैं, ये तो तो वाला उदाहरण दिया, अगर दो वाला उदाहरण देखिए, एक वर्ड लेते हैं दो से। अगर हम यहाँ पे ले उद, उद प्लस शासन, उद प्लस शासन, उद धन शासन, क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे उच्छ्वासन होगा। क्या? उच्छ्वासन, उच्छ्वासन आएगा, क्योंकि यहाँ पे दो हलंत तालब से दोनों मिला तो क्या बन गया, चचो संयुक्त, इसलिए यहाँ पे उदासन नहीं हुआ, उच्छ्वासन हो गया, ठीक है। तो याद रखिएगा आप, तो हलंत या दो हलंत के बाद अगर तालब से आएगा तो वो दोनों मिलकर चचा संयुक्त बनाएगा, ठीक है। इसीलिए विद्युत प्लस शक्ति तो विद्युत शक्ति, और उसके बाद उद प्लस शासन तो हो जाएगा उच्छ्वासन। ये सब कौन से संधि है, तो व्यंजन संधि है। हलंत आ गया तो व्यंजन संधि होगा। संधि के कितने भेद हैं, तो संधि के तीन भेद होते हैं। कितने? दो वर्णों के मेल से जो विकार होता है उसे हम लोग संधि बोलते हैं। और संधि के तीन भेद कौन कौन? स्वर, व्यंजन और विसर्ग, याद रखिएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, आज की सभा में अनेकों लोग उपस्थित थे, वाक्य के किस भाग में अशुद्धि है, त्रुटि है, आपको बताना है, ठीक है। इस तरह के प्रश्न इंग्लिश में भी पूछे जाते हैं ग्रामेटिकल एरर से, ठीक है। तो उसी तरह इसमें आपको बताना है कि आज की सभा में सेंटेंस दिया हुआ है, आज की सभा में अनेकों लोग उपस्थित थे, किस पार्ट में आपको एरर दिख रहा है। आज की, इसमें तो सही है, उपस्थित थे ये भी सही है, सभा में ये भी सही है, गलत यहाँ पे ऑप्शन बी में, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अनेकों लोग नहीं, अनेक होगा। अनेकों की जगह क्या आएगा? अनेक आएगा। तो यहाँ पे सही सेंटेंस बनेगा कि आज की सभा में अनेक लोग उपस्थित थे। अनेकों नहीं होगा, अनेक होगा। ठीक है, तो इसका किस पार्ट में एरर है? ऑप्शन बी वाला पार्ट में एरर है। अनेकों नहीं होगा, अनेक होगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस शब्द का तत्सम रूप आद्रक है? आद्रक। तो देखिए अदरक का तत्सम बताना है। आद्र ये तो होगा नहीं, आद्र अदरक ये नहीं होगा, होगा तो बस ये दोनों में, अदरक या अदरक। किस शब्द का तत्सम रूप अदरक है? देखिए अदरक पहले देखिए होता कैसे, हम लोग को अदरक बोलते हैं, अदरक, कोई अदरक बोलता है, कोई अदरक बोलता है, लेकिन सही मायने में अदरक होता कैसे, को होता है कि खो होता लास्ट में। तो अदरक में लास्ट में को होता है, क्या को, अदरक, अदरक नहीं, खो नहीं, को, क्या खो। तो यहाँ पे देखिए खो वाला तो नहीं होगा, तो एक ही बच गया ऑप्शन ए यानी कि अदरक। ये अदरक का ही तत्सम क्या है? अदरक। अदरक का तद्भव हो जाएगा अदरक, अदरक में लास्ट में को होता है, खो नहीं। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया। नेक्स्ट है कि जिसके पास कुछ ना हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको चुनना है कि जिसके पास कुछ नहीं हो, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे? अकिंचन, कुलीन, अभेद या अस्पृश्य। तो जो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए हो जाएगा अकिंचन। जिसके पास कुछ ना हो उसे हम लोग क्या बोलेंगे? अकिंचन। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा जो ऑप्शन में दिया है उसे भी देख लीजिए, ठीक है। तो अकिंचन याद रखिएगा, जिसके पास कुछ ना हो अकिंचन कहेंगे उसे। इसके अलावा ऑप्शन में दिया कुलीन। कुलीन का मतलब क्या कि मतलब उच्च कुल का, जो उच्च कुल का हो उसे हम लोग बोलेंगे कुलीन, उच्च कुल का। उसके बाद ऑप्शन में दिया है अभेद। अभेद का मतलब क्या होता है कि जिसका भेदन या छेदन ना हो सके उसे बोलेंगे अभेद। क्या? जिसका, ये अनेक शब्दों के बदले एक शब्द है, ठीक है, जिसका भेदन या छेदन ना किया जा सके उसे बोलेंगे अभेद। अस्पृश्य, अस्पृश्य का मतलब हुआ कि जिसका स्पर्श ना हो, ठीक है, जिसका स्पर्श ना हो, ठीक है, उसे अस्पृश्य बोलेंगे। अभेद जिसका भेदन या छेदन ना किया जा सके। कुलीन उच्च कुल का, अकिंचन यानी कि जिसके पास कुछ ना हो उसे बोलेंगे अकिंचन। सारे वर्ड को आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है कि कौन सा पर्यायवाची शब्द युग्म शुद्ध है, ठीक है, यहाँ पे युग्म दिया है, युग्म दिया है, दो दो शब्द का युग्म दिया है। आ, कौन सा शब्द युग्म सही है आपको वो बताना है, ठीक है, पर्यायवाची में युग्म दिया है, है ना। तो आजकल क्या करते हैं, युग्म में ही उल्टा शब्द में दे देंगे, पर्यायवाची में दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पर्यायवाची में दिया हुआ है सोना भानु, सिंह व्याघ्र, यति नृप, नारी रम्य। देखिए किस शब्द युग्म जो है, दोनों शब्द है, दोनों शब्द का अर्थ सेम होना चाहिए, वही शब्द युग्म को आपको चूज करके आंसर पे टिक लगाना है, ठीक है। देखिए तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी हो जाएगा, सिंह और व्याघ्र है। सिंह और व्याघ्र एक एक दूसरे के पर्यायवाची है, सिंह का ही पर्यायवाची शब्द है व्याघ्र है, ठीक है। तो इसीलिए इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया, शुद्ध को आपको चूज करना था। जबकि यहाँ ऑप्शन ए में दिया सोना भानु, ये तो सोना का कनक होता है, सोना का कनक होता है, स्वर्ण होता है उसका पर्यायवाची। लेकिन यहाँ पे जो दिया भानु दिया है, ये भानु किसका है, तो भानु तो सूर्य का पर्यायवाची हो गया, दोनों अलग अलग हो गया, सेम नहीं है, युग्म गलत है, हमको सही युग्म को चुनना है तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। सोना का कनक या स्वर्ण, और भानु तो सूर्य का होता है, सूर्य, दिवाकर, भास्कर, है ना। उसके बाद यति, यहाँ यति नृप, नृप मतलब होता राजा, ये राजा का पर्यायवाची नृप है। उसके बाद यति, यति किसका, वैरागी जो है ना, वैरागी सन्यासी, उसका मतलब होता है यति। उसके बाद नारी तो जन्मे करते हैं, रम्य यानी कि सुंदर, इसमें सुंदर का पर्यायवाची यहाँ रम्य दिया है, नारी औरत स्त्री अलग। देखिए सबका जो पर्यायवाची अलग अलग था ना, सही युग्म नहीं था, बस एक ही ऑप्शन में सही युग्म था, ऑप्शन बी में सिंह और व्याघ्र ये दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची थे, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव है, ठीक है, तद्भव को आपको चूज करना है। तो ऑप्शन में दिया धूल, नृत्य, धैर्य, निष्ठुर। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए हो जाएगा धूल। धूल ये तद्भव है। बाकी इसके अलावा जो नृत्य दिया है ये तत्सम दिया हुआ, नृत्य का तद्भव होता है क्या, नाच, नाच होता है क्या, नाच। नृत्य का तद्भव नाच। और धैर्य का क्या होता है, धैर्य का तद्भव होता है धीरज, क्या, धैर्य का तद्भव धीरज। और निष्ठुर का होता है निठुर, निष्ठुर का निठुर। ये तीनों तो तत्सम था, ये तीनों का तद्भव क्या क्या था हम बता दिए, नृत्य का नाच, धैर्य का धीरज, निष्ठुर का निठुर। बाकी इसके अलावा जो ऑप्शन ए में दिया धूल, यही धूल तद्भव है, ठीक है, आपको तद्भव ही चुन, चुनना था। ये तद्भव किसका है, धूल किसका तद्भव है, तो धूल का भी कोई तत्सम होगा ना, तत्सम शब्द, तो धूली, धूली ये तत्सम शब्द है, धूली का ही तद्भव क्या होता है, धूल होता है, तो इसलिए इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया, ये तद्भव था, तद्भव आपको चुनना था। बाकी ये जो ऑप्शन में दिया था इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग से पुल्लिंग हम लोग बनाते हैं ना, वही आपको पुल्लिंग चूज करना है। ऑप्शन में दिया है फुर्सत, फसल, फौज, फूल। तो देखिए इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा फूल। फूल ये पुल्लिंग है, हाँ, तो आपको पुल्लिंग चूज करना था तो ऑप्शन डी हो जाएगा फूल, ये पुल्लिंग है। जिस तरह देखिए एक सेंटेंस हम लेते हैं, अगर बोलेंगे कि मुझे, आप लोग पता चल गया ये स्त्रीलिंग कैसे, मतलब पुल्लिंग कैसे हो गया। मुझे गुलाब, मुझे गुलाब, यहाँ पे का और की दोनों देते हैं हम, ठीक है, का और की, मुझे गुलाब फूल पसंद है। अब बोलिए यहाँ पे क्या आएगा, का आएगा तो समझ लीजिएगा पुल्लिंग होगा, की आएगा तो समझ लीजिएगा स्त्रीलिंग होगा। मुझे गुलाब का फूल पसंद है कि मुझे गुलाब की फूल पसंद है, तो क्या सुनने में अच्छा लगता है, का, मुझे गुलाब का फूल पसंद है, तो यहाँ का आ गया तो का आ गया तो ये समझ लीजिए पुल्लिंग है। तो फूल कैसा वर्ड है, फूल पुल्लिंग है। बाकी इसके अलावा फुर्सत, फसल, फसल कट गई है ना, कट गया नहीं कट गई, ये स्त्रीलिंग है। बाकी इसके अलावा फौज, ये जो फौज है, जिस तरह हम लोग बोलते हैं कि दुनिया के जितने भी देश है तो रक्षक उनकी फौज होती है, उनका फौज नहीं उनकी फौज होती है, तो उनकी ये भी फौज स्त्रीलिंग है, फसल भी स्त्रीलिंग है। फुर्सत, फुर्सत जिस तरह हम लोग बोलते हैं ना कि मतलब मुझे एक पल की भी फुर्सत नहीं है, पल की होगा, का नहीं पल की, तो ये भी स्त्रीलिंग है, ये भी स्त्रीलिंग है, ये भी स्त्रीलिंग है। ऑप्शन डी में जो फूल है ये पुल्लिंग है, ठीक है। पुल्लिंग कैसे हुआ हम आपको बता दिए उदाहरण के साथ, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो गया फूल, आपको पुल्लिंग ही चुनना था। नेक्स्ट है कि किस विकल्प में सही विलोम युग्म है, यानी कि विलोम शब्द का युग्म पता नहीं ना, पर्यायवाची शब्द का युग्म पूछता है, विलोम शब्द का युग्म पूछता है, अनेकार्थी शब्द का युग्म पूछता है, ठीक है। तो आपको बताना यहाँ पे विलोम यानी कि उल्टा शब्द का युग्म चुनना है, किस ऑप्शन में उल्टा शब्द सही है। सांझ दिया है, सांझ का उल्टा दोपहर होता है, नहीं तो सांझ का क्या होता है, हाँ तो ऑप्शन ए में दिया सांझ, सांझ का क्या होता है, सांझ का होता है क्या, भोर, सांझ का भोर, भोर सांझ ना, सांझ भोर, तो यहाँ पे ये गलत है, हमको सही चुनना है। शुष्क दिया है, शुष्क का क्षुद्र दिया हुआ, शुष्क का क्षुद्र नहीं होता है, शुष्क का होता है आर्द्र, क्या होता है आर्द्र, शुष्क का क्या होता है आर्द्र, ये भी गलत हो गया। उसके बाद दिया प्रसन्न, प्रसन्न खुशी है ना, खुशी प्रसन्न, उसका उल्टा क्या होता है खेद है ना, खेद होता है, लेकिन ये भी गलत हो गया, तो आपको सही चुनना है। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा कृपण। कृपण का उल्टा दाता होता है, कृपण मतलब कंजूस, कृपण मतलब क्या होता है कंजूस, बहुत कंजूस, उसका उल्टा क्या दाता यानी कि देने वाला, जो कंजूस रहेगा उसका उल्टा देने वाला ही होगा ना, तो कृपण का उल्टा कंजूस मतलब दाता होता है, इसका आंसर ऑप्शन सी हो गया, यही पार्ट सही है, आपको सही चुनना था, सही उल्टा शब्द, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जिसका समान कोई दूसरा ना हो के लिए उपयुक्त एक शब्द को आपको चुनना है, यानी कि अनेक शब्दों के बदले भी एक शब्द है कि जिसका समान कोई दूसरा ना हो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, तो उससे हम लोग जाहिर सी बात है उसे बोलेंगे अद्वितीय। क्या अद्वितीय, जिसका समान दूसरा कोई नहीं हो अद्वितीय, तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया। फ्रेंड्स ये आज का लास्ट प्रश्न है, इस प्रश्न का आंसर को आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। स्वर संधि के कितने भेद हैं, ठीक है, संधि तो बता दिया, संधि के तीन भेद, स्वर व्यंजन विसर्ग। अब बताना कि स्वर के कितने भेद हैं, ठीक है, तो ऑप्शन में दिया तीन चार पाँच छः जो भी है, इसका आंसर को कमेंट बॉक्स में आपको देना है। तो फ्रेंड्स आज का प्रश्न बस यहीं तक था, सारे प्रश्नों को हम विद कॉन्सेप्ट के साथ बता दिए। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए तथा मेरा यूट्यूब चैनल crazygsadda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुँच जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, धन्यवाद। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।